जहां दुस्तों कॉलिज में हिंदी मीडियम लिया है या इंगलिज मीडियम लिया है हमने कॉलिज में हम कैसे चेक करें हमारा कॉलिज में एडमिशन हो गया था ठीक है कॉलिज में एडमिशन होने के बाद में हमसे यह नहीं पूचा गया था कि हमें हिंदी मीडियम में एडम लेकिन हमको कोलीज में एडमिसन लेते हैं ऐसा कोई प्रोसेस नहीं था जिसमें हम से लेक्ट कर सकाएं कि हिंदी मीडियम लेना है इसमें को इस वीडियो को सब्सक्राइब करना है को भी मेंडेयों लिंक आपको description box में मिल जाएगा तो देखें दोस्तों हम college में admission लेते हैं तो जो college होता है न जो college होता है न दोस्तों उसमें Hindi medium भी होता है उसमें English medium भी होता है उसमें Hindi medium के student भी फड़ते हैं उसमें English medium के student भी फड़ते हैं में क्या होता था कि स्कूल में हिंदी Lum का अलग है नोग होता था अब दोस्तों आपर बात आती है कि हम तो हंदी मीडियम के स्टूरेट कैसे पढ़ेंगे या मेघुनियम के स्टूरेंट कैसे पढ़ेंगे यह पूरी इन्पॉर्मिचन को आज किस मिलियो में देखेंगे तो मैं हैं पर आपको बता देना चालता हूं जो कॉले जोते हैं कॉलेज में दोनों प्रेकार से study कर वाई जाती है Hindi Medium का भी वही कॉर्ष रहता है English Medium का भी वहीं कॉर्ष रहता है यानि कि कॉर्ष के बारे में बात करें तो Same course रहता है अब दोーसरивает के बारे में बात करें तो कॉल्ष में Hindi Medium में और English Medium मेले स्टुडेंट को दोनों को सेम कोर्स होने की बज़े से जो फडाई करवाई जातीे बस तोड़ा लेंग्विच का फरक रहता है और जो लेंग्विच का फरक रहता है वो टीचर कम्प्रीट कर देते नोट्स मिल जाते हैं तो हो गई पूरी बारे में बाता लेकिन हमगें यहां पर बात करने करने हैं हमने हिंदी मीडियम हमने दिए में मिला है दिए में में जो की ईड़मिस koń मिला है तो दोस्तों मैं आपको बता देना कि फैसिलेटिव नहीं होती है तो पिर क्या होता है या आपesper में एप्लाई होते हैं लेकिन जो enrollment registration होता है उसी time पर आपसे options पूछे जाते हैं जैसे मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि एक university है इस university का जब हम enrollment apply कर रहे हैं तो यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है medium, Hindi medium, English medium ऐसे एक और university है इसका अगर हम apply कर रहे हैं तो यहाँ पर भी पूछा जा रहा है medium, Hindi medium या English medium तो आपको Hindi medium में admission लेना है English medium में admission लेना है वो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ college बहीं देता है college में चाहें आप Hindi medium की होँ चाहें English medium की होँ उससे कोई फ़रक नहीं पढ़ता है अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि क्या कोई जो की प्रॉलम होगी मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ अगर आप ने हिंदीमीडियम में जो हिंदीमीडियम के स्टुडेंट है और आप सोच रहे हैं कि English Medium के student हैं और Hindi में अगर exam देना चाते हैं तो Hindi में exam दे सकते हैं और English Medium के student हैं अगर आप और English में exam देना चाते हैं तो Hindi में exam दे सकते हैं अब दोस्तों आप बोलोगे कि ऐसा कैसे हो सकता है तो मैं आप आप कोई complete जो की जानकारी बता देता हम अब दोस्तों Hindi और English Medium से आपको college में कोई फरक नहीं परता है अब दूसको ने फटाल तूसपे पर पता है कि वहां मीडियम का आइकान वियापशन पर पार आपको लिखना होता है एंग्लेख धर अगर आपने वहां पर पर हिंदी में एक्जाम देना है अगर आरफ आप पर आपको एंग्जाब अब इससे कोई फरक नहीं पड़ेबा कि ज़िया आप Hindi medium के student हों, इंग्लिस medium के student हों, आप किसी भी medium के student हो, बस जो exam होते हैं, उस time पर जो आप medium select करोगे, उसी medium में exam देना होगा, जैसे आप Hindi medium के student हैं, ठीक है? उससे कोई परकनी पड़ेगा ऐसे English के student हो ठीक है इंदी में अगर आपने Hindi लिख दिया वहाँ पर copy में तो फिर Hindi में लिखना पड़ेगा और English लिख दिया आपने तो English में लिखना पड़ेगा उससे कोई परकनी पड़ता है क्योंकि जो teachers के पास copy जाती है न वो copy जाती है कि admission किस में हुआ है आपका इंदी मीडियम में हुआ है English में जो copy जाती है प्रॉपेसर्स पर चेक करने के लिए वो जाती है mediums को δेखकर ना की आपके route number को देखकर भी नहीं जाती है ना ही आपकी किसी भी चीज़ को देखकर जाती है कि अबर दो चीज़ को देखकर जाती है ऐता होगा medium से देखका जाता है इसके अधे medium बाला होता है तो इसके बाद में दूसरा वह readily किया जाता है subject कि subject की copy है तो बैई दोनों चीज़ा चेक की जाती है ना कि आपके roll number वगर सबी चीज़ा है इससे कोई फरक्नी पड़ता है तो आप इस सोच रहे हैं कि हमने हिंदी मीडियम में एडमिसल ले आए इंग्लिश मीडियम में एडमिसल ले आए क्या होगा तो मैं यहाँ पर आपको पूरी information मिल गई है उम्मित करना हम पूरी जानकारी अच्छे समझ में आगी होगी मैंने यहाँ पर आपको पूरी information बताई है बिलकुर right information बताई है बस आपको कोई भी tension नहीं लेना है जब आप exam देने जाओ तो जो exams copy होती है वहाँ पर हिंदी या इंग्लिश जिसमें भी आपको exam देना है वहाँ पर लिखते न और उससे कोई भी परिसानी नहीं होगी बस यह चोटी से जानकारी थी बस यह चोटी से जानकारी है न लेकर students के मन में कापी डर पैदा कर देती यहाँ पर हमारे exams आने वाले हैं first year के और first year के student कोई पता नहीं है कि हमने इंग्लिश मीडियो में अडमिसल लिया है तो मैंने सुझे एक वीडियो बना देता हूँ complete इसमें मैं आपको बता दूँगा कि जो हिंदी मीडियो के student है इंग्लिश मीडियो के student है आपको कुछ न में आ गई है अगर लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए कमेंट नहीं किया है कमेंट करिए जो भी आपको doubt है कमेंट करें मैं आपकी problem को पूरी solve करने की कोशिस करता हूँ तो जल्ली से जल्ली कमेंट करें मिद्रक्स वीडियो के साथ तर तक लिए बाई